Create release APK of your application. अभी हमने अपने लास्ट लेक्चर में जब कवर किया था तो हमने डीबग APK बनाना देखी थी कि जब यूजर ने अपनी रिक्वायरमेंट के लिए, अपनी टेस्टिंग के लिए उस अपनी एप्लीकेशन की APK फाइल को अपनी रियल टाइम डिवाइस पे रन करके देखना होता है कि वो रियल टाइम डिवाइस पे या डिफरेंट रियल टाइम डिवाइसेस पे किस तरह से एक्ट करेगी, तो यूजर उसकी APK फाइल बना देता है। लेकिन वो APK file Google Play Store पे अपलोड करने के लिए रिक्वायर नहीं होती, क्योंकि वो साइन किसी भी साइन सर्टिफिकेट के साथ जनरेट नहीं की गई होती, वो सिर्फ एक डिबगर मोड पे एक APK रिलीज की जाती है जो यूजर की टेस्टिंग के लिए सिर्फ यूज होती है। लेकिन जब बात आती है google प्ले स्टोर पे अपलोड करने की, तो बेसिकली आज हम इस लेक्चर में वो कवर करेंगे कि हम किस तरह से एक रिलीज APK, एक साइंड APK बनाते हैं कि जो हमारा google प्ले स्टोर एक्सेप्ट भी करेगा और हमें वहां पे वो अपनी APK फाइल, अपनी एप्लीकेशन की फाइल अपलोड भी करने देगा। तो स्टार्ट करते हैं android स्टूडियो से। सो बेसिकली यहाँ पे मैंने android स्टूडियो ओपन करके रख लिया और हमने उसी प्रोजेक्ट को, एक सिंपल प्रोजेक्ट को देख रहे हैं जो हमने अपनी डिबग APK के ड्यूरेशन में देखा था कि यहाँ हमारे पास एक प्रोजेक्ट है जिसमें एक टेक्स्ट व्यू है। इसी तरह इसके टेक्स्ट व्यू में मैंने कुछ डिफॉल्ट टेक्स्ट मैसेज सेट कर दिए कि जब ये एप्लीकेशन लोड होगी तो इसके टेक्स्ट व्यू में मेरा वाला ये डिफॉल्ट मेथड प्लेस हो जाएगा। तो अब बात करते हैं इसके साइंड APK की। उसी तरह से हम बिल्ड के फोल्डर में जाएंगे और यहाँ हमारे पास ऑप्शन है जनरेट साइंड APK की। तो जैसे ही हम जनरेट साइंड APK की करेंगे, अब यहाँ पे मुझसे वो की स्टोर का पाथ पूछ रहा है। अगर तो हमारे पास पहले से इसका की स्टोर का पाथ बना हुआ है तो हम चूज एग्जिस्टिंग करेंगे। फॉर एग्जांपल नहीं है तो मैं जैसे क्रिएट न्यू करता हूँ, मैं एक न्यू पाथ सेलेक्ट करने लगा हूँ, जो फॉर एग्जांपल मैं अपनी किसी लोकेशन पे कि फॉर एग्जांपल मैं जाना चाह रहा हूँ, यहाँ मैंने एक नया फोल्डर बना लेना अपने सी में। मैं सी में एक नया फोल्डर बना लेता हूँ फॉर एग्जांपल, जिसमें मैं जिसका नाम मैं APK रख देता हूँ और उस APK में मैंने फॉर एग्जांपल उस APK को क्लिक किया और यहाँ पे मैं फाइल का नाम रख देता हूँ। फॉर एग्जांपल मैं नाम रख देता हूँ की स्टोर, और ये आप देख रहे हैं JKS टाइप की फाइल है और हमारे पास यहाँ पे एक ही एक्सटेंशन आ रही है JKS। तो मैंने सी में APK के फोल्डर में एक फोल्डर बना के उसमें की स्टोर डॉट JKS के नाम से एक फाइल रख दी और यहाँ उसका अब नॉर्मली हम क्या करेंगे, हम नॉर्मली ये चीज़ें सेव कर लिया करेंगे कि इन केस अगर हम अपने एप्लीकेशन में कुछ चेंज करते हैं और फिर से साइंड APK बनाते हैं तो हम इन्हीं सर्टिफिकेट्स की डिटेल्स को यूज़ करते हुए अपनी आप की उस APK को अपडेट कर सकते हैं एज कम्पेयर टू कि हम दोबारा से एक नई APK बनाए, उसको किसी और फोल्डर में सेट करना और पुरानी APK लूज कर दें। सो, मैं इसे कॉपी यहाँ से कर लेता हूँ और इसी तरह मैंने एक नोटपैड की फाइल ओपन करके रखी है जिसमें सबसे पहले मैं देखूंगा कि हम किस तरह से हम यहाँ पे एक बना लेते हैं वेरिएबल जिसका नाम हम रख लेते हैं फॉर एग्जांपल पाथ नाम था तो हम यहाँ पाथ रख के मैंने उसके आगे पाथ कॉपी कर दिया। इसी तरह से मैंने यहाँ पे अब जो ऑप्शन है कि फॉर एग्जांपल कंफर्म पासवर्ड, तो मैं पासवर्ड फॉर एग्जांपल यही की स्टोर के नाम से ही पासवर्ड रख देता हूँ कि K E Y S T O R E। मैंने इसी पासवर्ड को यहाँ एज अ पासवर्ड भी सेट कर दिया। इसको भी मैंने कॉपी कर लिया और इस पासवर्ड को भी मैं एज अ पासवर्ड यहाँ पे सेव कर देता हूँ, जो इन केस मुझे याद रहेगा कि मैंने अपना पासवर्ड क्या रखा था। तो हम देख लेते हैं कि हमारा पासवर्ड भी हमने पासवर्ड ही रखा था, नॉर्मली पासवर्ड हमने इसको देखा था कि K E Y S T O R E हमारा की स्टोरी पासवर्ड था। सेम एज मैंने इसके कंफर्म पासवर्ड में भी यही पासवर्ड एंटर कर दिया है।
हम इसी पासवर्ड को एंटर कर देते हैं कि हमारा था K E Y S T O R E. अब यहाँ जो इसकी एलियस नेम था, मैं एलियस में भी बेसिकली वही नाम सेव करने लगा हूँ कि जो मैं इसका नाम ऊपर रख देता हूँ, तो एलियस में भी मैंने की स्टोर नाम ही प्लेस कर दिया। तो इस चीज़ को भी मैं वहाँ जाके सेव कर लेता हूँ कि मेरे पास इसका एलियस क्या है। एलियस बेसिकली वो एप्लीकेशन का नेम है जो अभी हम देखेंगे कि क्यों यूज होता है, तो इसका नाम भी हमने की स्टोर ही सेव करवा दिया। इसी तरह यहाँ पे जो पासवर्ड फील्ड है उसमें भी मैंने की स्टोर ही, क्योंकि नॉर्मली ये पासवर्ड हम सेम रखते हैं ताकि हमें याद रहेगा कि नेक्स्ट टाइम जब हमने चेंज करना है तो हमें याद रहेगा कि APK में जब अपडेट करना है तो उसका की स्टोर पासवर्ड क्या है। इसी तरह मैं इसका पासवर्ड भी यहाँ पे सेव कर लेता हूँ जो कि की स्टोर के नेम से ही है, मैंने की स्टोर ही रख दी है। अगेन मैं अपने android में जाता हूँ। अब ये नीचे आप देख रहे हैं कि सर्टिफिकेट डिटेल्स है, तो इस सर्टिफिकेट डिटेल में से अगर हम इसके बगैर ओके करेंगे तो वो हमें अलाउ नहीं करेगा, क्योंकि वो कह रहे हैं कि कम अज़ कम एक सर्टिफिकेट की इशूअर की डिटेल। अब नॉर्मली हम एज अ सर्टिफिकेट इशूअर यहाँ एक्ट कर रहे हैं, तो यहाँ फॉर एग्जांपल मैं कंट्री कोड ही सेट कर देता हूँ, बाकी कुछ नहीं करता। तो इस कंट्री कोड को भी मैं उसी फाइल में जाके अपने सेव कर लेता हूँ कि हमारे पास हमने जो कंट्री कोड सेट किया था, ताकि इन केस वो किसी सिनेरियो पर अगर हमसे चीज़ें रिक्वायर करे तो ये चीज़ें हमारे पास अवेलेबल हों। और मैंने कंट्री कोड भी यहाँ ला के फाइल में सेव कर दिया। और अब मैं जब ओके करूँगा तो अब यहाँ पे जो उसने पहले स्क्रीन हमें दिखाई थी जिस पे चूज एग्जिस्टिंग या क्रिएट वाला है, तो ये मुझे उसी स्क्रीन पे वापस ले जाएगा और वहाँ पे मेरी चीज़ें पहले से आ रही है कि मेरा की स्टोर का पासवर्ड आ रहा है। एलियस बेसिकली उस की का नाम है जिसको हम यहाँ एलियस से रिप्रेजेंट कर, इसी तरह उसका पासवर्ड है और मैं इसे नेक्स्ट कर दूंगा। अब यहाँ मेरे पास दो ऑप्शन है कि मैंने जार सिग्नेचर बनाना है या फुल APK सिग्नेचर बनाना है। और ये बिल्ड टाइप आप देख रहे हैं कि मैंने रिलीज टाइप का ऑलरेडी यहाँ पे सिलेक्ट, तो मैं इसको फुल APK सिग्नेचर को सिलेक्ट कर दिया और इसको मैंने फिनिश कर दिया। So Gradle will take a minute और टू इंशाल्लाह, और जैसे ये कंप्लीट होगा उसी तरह हमें andoird studio खुद बता देगा कि हमारी किस लोकेशन पे जाकर हमारी जो रिलीज APK है वो प्लेस हो गई है। तो हम फर्दर उस लोकेशन पे जाके उस रिलीज APK को देख सकते हैं और उसे अपने फ़ोन में प्लेस भी कर सकते हैं। और उसी तरह डबल टैप करने पे, जैसे हम किसी भी एग्जीक्यूटेबल फाइल पे डबल टैप करते हैं तो वह एग्जीक्यूटेबल फाइल प्ले हो जाती है, अपना काम स्टार्ट कर देती है, लोड कर देती है। और वंस आप उसे इंस्टॉल कर लेंगे अपने डिवाइस में तो वो आपके रियल टाइम डिवाइस पे as an application, as a proper full fledge application वो वर्क करना स्टार्ट कर देगी। सो जैसे ही हमारा ग्रेडल बिल्ड होता है हम देखते हैं कि हमारी जो रिलीज APK फाइल है वो कहाँ जाके बनेगी और किस तरह से हम उसे गेट करेंगे। सो, हमारी APK फाइल बनी। उसी तरह आप देख रहे हैं जैसे हम इसने ग्रेडल डिबग में बताया था कि ग्रेडल ने कितना टाइम लिया, और यहाँ से हम लोकेट कर सकते हैं कि हमारी एनालाइज और लोकेट कर सकते हैं कि हमारी जो रिलीज APK है वो किस लोकेशन पे प्लेस हुई है। तो मैंने यहाँ लोकेट पे क्लिक कर दी और यहाँ आप देख रहे हैं कि मुझे उसने फोल्डर ओपन, सो यहाँ पे मुझे बता रहा है कि हमारे फॉर एग्जांपल जिस लोकेशन पे हम थे कि उसी में रहकर मैं इसे बड़ा कर लेता हूँ ताकि हमें व्यू इजी हो जाए। तो अब यहाँ पे मुझे बता रहा है कि हमारे उसी फोल्डर में जिस प्रोजेक्ट में हमने बनाया था उसी में एक ऐप का फोल्डर और उसमें रिलीज के फोल्डर में हमारी ऐप रिलीज डॉट APK फाइल पहले से मौजूद है जो भी हमने बनाई है। तो हम जाके देखते हैं उसी तरह कि मैं हमने देखा था कि हमारे सी में फॉर एग्जांपल यूज़र में, जिस यूज़र में था, हम उसी यूज़र में हमने डाउनलोड्स के फोल्डर में देखा था और वहाँ android ऐप थी। अब यहाँ android ऐप में, इस ऐप के फोल्डर में हमारे पास एक रिलीज़ का फोल्डर बन गया, पहले नहीं था जो हमारे डिबग APK बनाने तक, लेकिन अब वो अवेलेबल है। तो इसी तरह हमारे पास यहाँ ऐप की रिलीज APK फाइल भी बन गई है, तो इसको भी हम अपनी रिक्वायरमेंट के मुताबिक यूज़ कर सकते हैं। और इसी तरह यहाँ से हम इसका साइज़ और इसकी एक्सटेंशन सब देख सकते हैं। सो इन केस अब अगर हमको फिर से चेंजिंग करते हैं अपनी एप्लीकेशन में और मैं चाह रहा हूँ कि मेरी वही रिलीज APK अपडेट हो एज कम्पेयर टू कि मैं दोबारा से एक नई APK बनाऊँ, तो मैं उसी तरह बिल्ड में जाके जनरेट साइंड APK करूँगा। और इन केस फॉर एग्जांपल अभी तो यहाँ लोड हुई है, लेकिन इन केस यहाँ लोड नहीं होती तो हम चूज एग्जिस्टिंग करके उसी फोल्डर में जाके वो JKS file को फिर से लोड कर सकते हैं। अब यहाँ वो मुझसे पासवर्ड रिक्वायर कर रहा है तो हमने पासवर्ड रखा था की स्टोर, अगेन मैं वही पासवर्ड दे देता हूँ कि की S Y S T O R E और नेक्स्ट कर दिया। तो यहाँ पे मेरा पहले से we to version two इसका सेलेक्ट है, तो यहाँ से जब इसको फिनिश करूँगा अगेन जब इसका ग्रेडल बिल्ड होगा तो फिर से जो APK file और रिलीज APK file हमने देखी थी प्रोजेक्ट के लोकेशन में, अब यहाँ पे बन गई और अगेन हम उसे लोकेट कर सकते हैं। तो ये बेसिकली हमारी वही फाइल जो पहले बनी थी वही फाइल अपडेट हो चुकी है। तो आज के लिए इतना ही, थैंक यू सो मच, अल्लाह हाफिज़।